मार्केट के थपेड़ों के बाद वापसी के मोड में आ चुका है और फाइनली हम जिस तरीके से आगे जा रहे हैं वो वही है कि यार जो bullrun ख़त्म होने की बातें कर रहे थे, जिनको टेंशन बढ़ गया था, उन लोगों के लिए अच्छी खबर यही है कि मार्केट ने फिर से बिटकॉइन का एक लाख का लेवल जो है अचीव कर लिया है। मार्केट को गिराना, मार्केट को उठाना पुराना इतिहास रहा है और ऐसा होता रहेगा जब तक bullrun चलेगा। कई थपेड़े आपको इस टाइप से परेशान करेंगे, लेकिन अगर आपको मार्केट की खबरें पता है, मार्केट में क्या हो रहा है, अगर उसका थोड़ा भी एनालाइज कर लिया आपने या फिर केवल वीडियो ही देख लिए, मेरे ही नहीं किसी के भी देख लिए, तो आपको ये चीज़ें लग जाएगी कि यार मार्केट आगे क्या मूव करने वाला है, घबराहट नहीं होगी। और फाइनली देखो, थपेड़ों के बाद बिटकॉइन एक लाख डॉलर पर वापस आया है। आखिर ये आ, क्यों आया है यहाँ पर, ये भी हम बताएंगे। आखिर नीचे क्यों गया था ये तो आपको पता ही है, लेकिन क्यों आया है, कुछ अच्छी खबरें मार्केट से आई है, कुछ व्हेल्स की अच्छी खबरें आई है। रिपल के सीटीओ ने भी एक बड़ा यहाँ पर जो है आ, बातें बताई है बिटकॉइन को लेकर, जो कि आगे आप लोगों को उत्साह से भर सकती है। इसके अलावा व्हेल्स का क्या रुख रहा था जब मार्केट डाउन गया था, जिससे आपको एक अंदाज़ा लगेगा कि व्हेल्स क्या सोचती है जब मार्केट बॉटम पर जाता है। क्योंकि मैंने कल आपको एक चेतावनी दी थी कि देखो ये व्हेल्स आपको बर्बाद करना चाहती है, ये कभी नहीं चाहती कि आप पैसा कमाओ। क्योंकि एक सब्सक्राइबर ने, बेचारे भोले भाले सब्सक्राइबर ने मुझसे पूछा था कि सर bullrun में सभी करोड़पति बनेंगे तो फिर ये कैसे पॉसिबल है <clears throat> मतलब सब करोड़पति कैसे बन जाएंगे। उसका भी सवाल सही था कि मतलब कोई तो पैसा गवाएगा ना, सब करोड़पति बनेंगे तो कैसे बनेंगे। तो यहाँ पर देखो यही बात है कि आप लोगों को पता नहीं होता है, ये लोग यही चाह रहे हैं कि आप लोग पैसा गवाओ और ये लोग करोड़पति बने, व्हेल्स करोड़पति बने, लेकिन हम ऐसा होने नहीं देंगे। इसीलिए आपको पर डे अपडेट देता हूँ, चाहे कल एक शादी समारोह अटेंड करके तुरंत वीडियो बनाने बैठ गया, घर आया तो, ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। खैर बातें चलती रहेगी। सबसे पहले तो देखो पूरा क्रिप्टो मार्केट, आपके ऑल्ट कॉइन, आपके लार्ज कॉइन, आपके अल्ट कॉइन, लगभग लगभग सभी ने कल से ही ग्रोथ दिखानी स्टार्ट कर दी थी। 48 घंटे से मार्केट जितना डाउन हुआ था पिछले 48 घंटे में उतना ही रिकवर हो गया है। लगभग लगभग सभी कॉइन उसी लेवल पर पहुंच गए हैं। सुई ने तो 30% तक का Pump दिखा दिया है, मतलब जितना डाउन गया था उससे भी रिकवरी एक और बड़ा बूस्ट दिखाया है, उससे भी ऊपर चले गया। शिबा इनु सहित अपने वापस लेवल पर पहुंच गए हैं, थोड़ा बहुत नीचे है, 33 का लेवल फिर से शिबा इनु आने की तैयारी है और ऐसा लग रहा है कि हो सकता है इस बार शिबा इनु 33 का लेवल चौथी बार आने के बाद तोड़ दे। अब देखें तोड़ पाता है नहीं, लेकिन आपके ऑल्ट कॉइन सभी बढ़ रहे हैं, लार्ज कॉइन भी बढ़ रहे हैं, लगभग लगभग सभी कॉइन में 10% से लेके 20%, 30% और 5% तक की ग्रोथ देखने को मिली है। कुछ कुछ कॉइन तो 40% तक यहाँ पर Pump हो चुके हैं। तो ये बताता है कि देखो bullrun इसी को कहते हैं। मार्केट डाउन जाएगा, बॉटम पर जाएगा, लोग एंट्री लेंगे, मार्केट रिकवरी कर लेगा, क्योंकि टेंशन नहीं है। एक भाई जाएगा तो दस भाई खड़े हैं एंट्री लेने के लिए, ये बात ध्यान रखो। हर कोई मौके की तलाश में रहता है और इतना कम डीप में अगर बीस बीस परसेंट तीस तीस परसेंट डाउन में अगर कोई सा कोइन मिल रहा है तो कौन हाथ छोड़ेगा यार, सब लपक लेंगे। और यही कुछ होता है यहाँ पर। अगर आप देखो बिटकॉइन को ही देख लो, बिटकॉइन एक लाख लेवल पर आ गया है। तो सबसे पहली न्यूज़ यहीं से निकलती है। देखो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो मार्केट के रिकवरी के लिए सबसे पहला जो रीज़न बताया जा रहा है वो है US Fed Rate Cut का। आपको पता है कि जो रेट कट है उसका तीन जनवरी के दिन डेटा आने वाला है और ऐसी संभावना है कि हमें यूएस फिर से अपना जो फेड है वो अपना रेट कट यहाँ पर कर सकता है। और यही रीज़न है कि बिटकॉइन में एक होप यहाँ पर क्रिएट हुआ है और यहाँ पर फिर से एक लाख लेवल पर आया है, क्योंकि मार्केट जब क्रैश हुआ था तो ये भी एक रीज़न था रेट कट का कि यार फेड रिजर्व जो उसकी है बैंक वो रेट कट कर नहीं करेगी। और यहाँ पर रेट कट की जैसे ही खबरें आई मार्केट ने फिर से एक संजीवनी मार्केट ने दी है। तो रेट कट एक बड़ा मुद्दा है क्योंकि ये कहीं ना कहीं मार्केट को इफेक्ट करता है, हमेशा करता आया है। और यहाँ पर यही रीज़न है कि रेट कट के कारण मार्केट डाउन बढ़ता है और जब रेट कट नहीं होता है तो मार्केट डिक्रीज होता है। तो यहाँ पर रेट कट की एक अच्छी खबर है जो मार्केट को एक संजीवनी देगी। और मेरे हिसाब से अगर फिर से रेट कट होता है यूएस का, फेड का, तो कहीं ना कहीं मार्केट को एक लाख बीस हज़ार डॉलर बिटकॉइन को पहुंचाते हुए देर नहीं लगेगी, ये बात आप ध्यान रख लो। और ये कहीं ना कहीं मार्केट को एक और बूस्ट देगा, जैसे ट्रंप की जीत ने एक मार्केट को बुल रन में सवार कर दिया था फाइनली, अब ये रेट कट अगर हुआ तो मार्केट और बड़ा Pump के साथ आगे जाएगा। उधर अगली खबर में रिपल के सीटीओ ने कही है, जहां पर बिटकॉइन के बारे में उन्होंने दो अच्छी बातें बताई है जिस कारण से बिटकॉइन इतना तेज़ी से बढ़ रहा है और बढ़ेगा। अगर बहुत सारे लोग कहते हैं कि आखिर यार बिटकॉइन क्यों बढ़ रहा है, इसके पीछे रीज़न क्या है, तो उन्होंने यहाँ पर ये नहीं कहा है कि यार बिटकॉइन की जो स्केलेबिलिटी अच्छी है, लो फीस है, एनर्जी एफिशिएंसी है, ये तो बोले कोई भी कर सकता है, कोई सी भी ब्लॉकचेन या कोई सी भी कोइन ये चीज़ें ला सकता है। लेकिन जो सबसे बड़ी दो बातें हैं वो है, पहला तो उसका हिस्टोरिकल डेटा, ठीक है, बिटकॉइन का हिस्टोरिकल डेटा एक रीज़न है यहाँ पर, जिस टाइप से हिस्ट्री है और ऐतिहासिक महत्व है, एक इम्पोर्टेंट रोल है बिटकॉइन का वो, और दूसरा कि आर्थिक ग्रोथ है इसमें, ये दो चीज़ें हैं। आर्थिक ग्रोथ मतलब इकोनॉमिक ग्रोथ इसमें बड़ी चीज़ है, क्योंकि जिस टाइप से बिटकॉइन का बताया जा रहा है कि ढाई लाख डॉलर जाएगा, लोगों ने देखा है कि बिटकॉइन ये वही है जब यार सौ डॉलर में भी मिल रहा था, आज एक लाख डॉलर हो गया है प्राइस। एक टाइम दो डॉलर थी बिटकॉइन की प्राइस, एक टाइम सोलह हज़ार भी हो गई थी 2022 में प्राइस। सोलह हज़ार से सीधे एक लाख डॉलर तक चले जाना <clears throat> लोगों को लगता है कि यार बहुत बड़ी अचीवमेंट है और इसीलिए आर्थिक महत्व भी है इसका, ऐतिहासिक महत्व है, ग्रोथ की संभावना है। और इसीलिए रिपल के सीटीओ ने कहा है कि ये दो बड़े रीज़न है बिटकॉइन के बढ़ने का और ये रीज़न कभी बिटकॉइन ख़त्म नहीं कर पाएगा और इस कारण से बिटकॉइन हमेशा ही बढ़ता जाएगा। उधर रिच डैड पुअर डैड के लेखक ने भी कहा था कि देखो बिटकॉइन एक टाइम ऐसा चले जाएगा जहां पर मध्यम वर्गीय और गरीब लोग बिटकॉइन को खरीद ही नहीं पाएंगे, उनके हाथ में ही नहीं रहेगा, क्योंकि आगामी दिनों में आप देखो एक करोड़ रुपए बिटकॉइन का प्राइस होने वाला है। मतलब एक बिटकॉइन एक करोड़ रुपए में मिल रहा है। अरे भैया सौ सात हज़ार रुपये में अगर एक बिटकॉइन खरीद लिया होता किसी बंदे ने आज से 2009-10 में, तो आज वो एक करोड़ रुपए में बेचता है एक बिटकॉइन। आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी अचीवमेंट है। तो ये चीज़ें हैं यार। एक और बड़ी खबर है यहाँ पर अगर आप देखें तो बिटकॉइन देखो व्हील्स क्या सोचती है, आपको पता अब चलेगा कि bitcoin whales deploy more fund during dip create जो है क्रिएटिंग 342 न्यू वॉलेट्स। मतलब आप समझ रहे हैं ये कितनी बड़ी बात है। अगर आप समझोगे तो मालूम पड़ेगा। हम लोग जब डीप जाता है ना मार्केट, अभी क्रैश हो रहा था, बहुत सारों के कमेंट्स आए थे, बड़ी चिंता में डूब गए थे, बड़ा टेंशन उन्होंने ले लिया था, अब तो गया बुल रन ख़त्म, अब तो बेच दो, अब तो निकल जाओ, अब तो कुछ नहीं होना है, फिर से हम लॉस में आ गए या हमने प्रॉफिट गवा दिया, बुक कर लेना था। देखो यहाँ पर व्हील्स बिटकॉइन डीप में खरीद रही है। जब मार्केट डीप गया ना उस टाइम अच्छा खासा फंड व्हील्स ने लगाया है बिटकॉइन सहित सभी कॉइन में, मतलब 342 न्यू वॉलेट क्रिएट हुए हैं इस दौरान, आप समझ रहे हैं। और हम यहाँ पर छोटी मोटी जब घबरा उस छोटा मोटा डाउन आता है उसी में मार्केट से पैनिक हो जाते हैं। यहाँ पर 342 नए वॉलेट बन गए। और मैंने पहले ही कहा था कि देखो घबराना नहीं है, ऐसे थप्पड़े बार बार आएंगे, आपको टेंशन देंगे, लेकिन टेंशन लेना नहीं है, बल्कि धैर्य के साथ बने रहना है, होल्ड इज गोल्ड के साथ बने रहना है। होल्ड रखोगे तो गोल्ड मिलेगा, टेंशन नहीं लेना है। 25 तक का इंतजार करना है मेरे हिसाब से। अप्रैल, मार्च अप्रैल तक एक बुल सीजन यहाँ तक पीक पर रहने वाला है बिटकॉइन। वहीं पर जाके आपके जितने भी अल्ट कॉइन है ना वो बड़ा प्रॉफिट देंगे। शिबा ने भी जब प्रॉफिट दिया था ना पिछले बुल रन में, जब बिटकॉइन अपने पीक पर पहुंच गया था तिरसठ हज़ार डॉलर, तब जाके दिया था, मतलब बुल रन एंड था उस टाइम।
तो ऐसा ही बहुत सारे कॉइन है जो एंड में जाके अपना असली रंग दिखाएंगे, असली Pump दिखाएंगे। तो वेट आपको करना ही पड़ेगा, रिस्क थोड़ी लेनी ही पड़ेगी। और अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो कम से कम थोड़ा बहुत अमाउंट निकाल लो जाके आपको लॉस ना हो, प्रॉफिट आपका सेफ रह जाए और आप अपना प्रिंसिपल सेव कर सको। बाकी आपको वेट तो करना ही पड़ेगा। देखो मार्केट रिकवरी किस टाइप से हुआ है, तो चीज़ें अपने आप में सुधरेगी, आपको धैर्य रखना है। रेट कट का भी असर पड़ेगा अभी, अगर रेट कट उल्टा आया तो मार्केट फिर क्रैश होगा, अगर रेट कट हुआ तो मार्केट फिर से बढ़ेगा। इसलिए अभी मैं बोल रहा हूँ कि टेंशन मत लेना, घबराहट मत करना, आप बड़ा प्रॉफिट यहाँ पर बनाने आए हैं। मार्केट की न्यूज आपको पता होना चाहिए, इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो लाइक नहीं करते, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो लाता हूँ, एक एक लाइक कर दो यार फटाफट।